सल्मान खान के आगा में फिल्म सिकंदर ने उनके फैंस के बीच काफे उठसुकता पैदा कर दी है ए आर मुरुकदास के निर्डेशन में बन रहे इस फिल्म में सल्मान खान को नए और बेहत रोमांचक एक्शन सिक्वेंस कर तुमें देखा जाएगा यदि ये सिक्वेंस सही तरह से फिल्म आए गए तो थियेटर्स में तालियों और शोर का मनजर देखने को मिलेगा सल्वान खान के फैंस इस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं क्योंकि अब फिल्म इद दो हजार पच्वेंस पर रिलीज होने वाली है जो जानकारी अब तक सामने आई है उससे पदा चलता है कि फिल्म में एक्शन की भरपूर मात्रा होगी यदि आपने YRF की धूम फ्रेंच आइडी की फिल्म में देखी है तो उनके शानदार बाइक चेक सिक्वेंस को याद कर सकते हैं लेकिन सिकंदर में इससे भी ज्यादा धमाकेदार एक्शन दिखाय जाएगा जुसे देखने के बाद आप धूम की फिल्मों को भी भूल ज मिड़े बिल के रिपोर्ट के अनुसार सिकंदर में जबरदस्त कार्ट चेंज सिक्वेंस होगा जिसमें हाई स्पेड पर क्रेश और ब्लास्ट सीन दिखाय जाएगे इसके अलावा फिल्म में एक हवाई एक्शन सिक्वेंस भी शामिल है जिसमें सल्मान खान उचाई पर लड़ाई करते भी नज़र आएंगे इसे और अधीक रोमांचिक बनाने के लिए स्पेसल इफेक्ट्स का भे इस्तमाल किया जाएगा फिल्म के अंतिम चरण में सल्मान खान का विलेन के साथ आमना सामना होगा जो फिल्म का सबसे बड़ा आकर्शन होगा फिल्म में सल्मा जो पहले आमिर खान के साथ गजनी जैसी बड़ी फिल्म बना चुके हैं सिकंदर का नर्देशन कर रहे हैं जबकि साजीद नाडियार्ट वाला ने इसे प्रोड्यूस कर रहे हैं कहां जा रहे हैं कि फिल्म में सल्मान खान की दोरी जिंदगी दिखाए जाएगी वह एक ब फिल्म रही तो यह सल्मान खान के इद 2025 को यादगार बना देगी उनकी पिछली इद पर रिलिज हुई फिल्म किसी भाई का किसी की जान 2023 में रिलिज हुई थी लेकिन यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जादू नहीं चला पाई 125 करोड के बजट में बने इस फिल्म ने भारत में 110.94 करोड का नेट कलेक्शन किया था अब सिकंदर से उमीदे और भी ज्यादा है और सल्मान खान के फैंस इस फिल्म से काफी उमीदे लगाए बैठे हैं सल्मान खान के सिकंदर फैंस के लिए एक बड़ी सौगात होने वाली है एक्शन से भरपूर इस फिल्म में सल्मान खान का दबंग अवतार देखने को मिलेगा एर मुरुगदास का निर्देशन और साजित नाडियाड वाला का प्रोडक्शन इस फिल्म को और भी खास बना रहा है फैंस को उम्मीद है कि सल्मान खान इस फिल्म से भी फिर से बॉक्स आफिस का धमाल मचाएंगे और इस दो हजार पच्चिस को यादगार बना देंगे